दिल ऐसा किसी ने मेरा तोड़ा, बर्बादी की तरफ ऐसा मोड़ा। आप लोग का नहीं ना कोई तोड़ा है? नहीं तोड़ा है तो कोई बात नहीं है। सुनिए, exam देने जा रहे हैं, सब तैयारी हो गया है, टोटल तैयारी हो गया। यदि आपने अब तक कुछ नहीं तैयारी किया है, जो कुछ आपका छूट गया है, अब उसको नया करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक ना। exam देने के लिए तैयार हो गया, exam में कैसे लिखना है पता है, चल दिया exam देने है। पहले सुनो, exam हॉल में जब जाएगा तो वहां मिलेगा क्या, OMR sheet और एगो कॉपी मिलेगा। OMR sheet पर आपको ऑब्जेक्टिव का आंसर देना है और जो कॉपी मिलेगा आपको उस पर उसका सब्जेक्टिव आंसर लिखना है। आए तो वो सब भरने आ गया, भर लेगा ठीक से। यदि नहीं भरने आता है तो सुनो, बहुत सारे चीज को चेंज किया है, ठीक है, इसलिए एक बार बारीकी से पूरा को देख लो, तनिया को स्किप ना करना। स्किप करेगा, खूब अच्छा तैयारी कर ले, खूब अच्छा तैयारी, आहुआ जाके यदि गड़बड़ भरा गया ना, सब पानी में चल गया, ठीक है। इसलिए पूरा अच्छा से देख लो कि कैसे कैसे वहां पर भरना है और क्या क्या करना है, ठीक है। हाँ, और मान लिया जाए कि आपके पास दो अलग अलग कॉपी होगा, एक OMR sheet का होगा और एक क्या बोलता है उसको, शॉर्ट टाइप और लॉन्ग टाइप आंसर लिखने वाला होगा। कल फिजिक्स का exam है आप लोग का, कॉपी कैसे लिखेंगे कि सब मतलब ज्यादा से ज्यादा मार्क्स आ सके, इन सारी चीज पर अब ध्यान रखना है। जितना तैयारी होना था वो हो चुका है, अब अखनी से कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। अखनी से सिर्फ आप वही करना है आपको कि जो आपने पहले से पढ़ लिया है उसका सिर्फ और सिर्फ आप एक बार रिवीजन कर लीजिए, ठीक है, इतना ही काम करना है। आज हम आप लोग के लिए video लेकर इसीलिए नहीं आए हैं कि कल का जो पेपर आपका है आप उसकी तैयारी आज रात तक कर लीजिए 9-10 बजे तक, उससे ज्यादा नहीं कि 12-1 बजे तक पढ़ रहे हैं, exam में गए तो ही आ रहे हैं, ठीक है, ये सब नहीं करना है। और बहुत सारे बच्चों का जो होता है कि exam का डर होता है तो उनको बार बार जो है बाथरूम वगैरह लगता है, तो यदि बार बार तू बाथरूम में जाएगा तो लिखेगा कौन। इसीलिए आवश्यकता के हिसाब से पानी पीना, ठंडा का मौसम है, आवश्यकता के हिसाब से ही पानी पीना। बहुत को देखते हैं कि बॉटल लेके जाता है वहां स्टैंडर्ड, अपन स्टैंडर्डिटी दिखाने के लिए। अरे गर्मी का मौसम है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बॉटल लेके गए कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि प्यास लगती है गर्मी में। लेकिन ठंडा का मौसम है तो बॉटल उटल लेके नहीं जाना है। पानी भी आपको लिमिट में पीना है कि ताकि बार बार बाथरूम ना लगे आपको। अब बार बार बाथरूम में जाइएगा तो फिर लिखिएगा क्या, और समय सीमा काफी एकदम सीमित है।
ठीक है। और वैसे कुछ चीज ना खा लीजिएगा जिससे कि आपको जो है वो लोटा लेकर दौड़ने वाला कंडीशन हो जाए। एग्जाम से जाने से पहले जो आप रूम पर खाना वगैरह बनाइएगा, बहुत ही नॉर्मल खाना बनाना है आपको, एकदम नॉर्मल खाना, जो आप जो सुपाच्य खाना हो, ठीक है, जो आपको आसानी से पच जाए। आ, एग्जाम देने गए तो इधर से वो सुपाच्य खाना खा के गया, जब उन्हें से लौटे तो चलो फुचका खाओ, चाउमीन खाओ, बर्गर खाओ, बड़ी गड़बड़ है, ये सब काम नहीं करना, ठीक है। हाँ, रोल फुचका चाउमीन कुछ नहीं, एग्जाम खत्म हो जाए, छठवां दिन जब एग्जाम आपका खत्म हो जाए तो आप जाकर जो है, सॉरी पांचवा दिन जब एग्जाम खत्म हो जाए तो आप जाकर खाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो भी लिमिट में, ठीक ना। लेकिन एग्जाम आवर में कुछ नहीं इधर उधर, एग्जाम जब भी जब तक चल रहा है तब तक आपको इसी चीज पर ध्यान देना है, क्योंकि ये चीजें आपको जानना बहुत जरूरी है। इसलिए जरूरी है कि आपने तैयारी तो बहुत अच्छा किया है, बहुत आपका अच्छा तैयारी है, लेकिन एग्जाम में जाकर आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, ठीक है, आपको समझ में नहीं आता है कि क्या करना है, कैसे करना है। तो इन सारी चीजों को पहले आपको समझ लेने की जरूरत है exam se pahle, अन्यथा गलती हो जाने के बाद क्या होगा, अब पछता तो होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, ठीक है। इसीलिए सबसे पहले तो आपको OMR sheet अच्छा ढंग से भरना है। कैसे भरना है हम आपको चलिए दिखाते हैं। OMR sheet पर भरकर आपको दिखाते हैं कि कैसे कैसे भरना है, कहां पर कौन से चीज को लिखना है और कहां कौन से चीज को भरना है, ठीक है। कॉपी कैसे लिखना है वो तो हम आपको बताएंगे भरना, लेकिन अभी आपको हम कुछ और चीजें बताते हैं। कॉपी को लिखना कैसे है, जैसे ऊपर वाला पेज जो होता है कॉपी का, जैसे मान लीजिए कि ये आपका कॉपी है, इस तरीके के आपको कॉपी मिला, इस तरीके का कॉपी, तो ये है, ये सामने वाला पेज पर जो है आपको डिटेल लिखा हुआ रहता है, आपके बारे में आपको लिखना है, नाम लिखना है, roll code, roll number, school का नाम, क्वेश्चन का कोड लिखना है, ये सब इस पर भरा हुआ रहता है। तो इस पर आप भरेंगे बड़ी सावधानी से इसको, और भरने के बाद आपका जो ये पीछे वाला पेज होगा इसको आप छोड़ दीजिएगा, इसमें नहीं लिखेगा कुछ। यहां यदि आपका डिटेल लिखल है तो इसमें आपको कुछ नहीं लिखना है, शुरुआत यहां से करना है आपको, इस पेज से, ठीक ना, इस पेज से शुरुआत करना है और लिखते हुए आगे की ओर जाना है। कोशिश करना है कि शुरू वाले पेज में वही प्रश्न का उत्तर हम लिखें जिसका उत्तर हमें बहुत ही अच्छा से आता है, यानी हमें याद है। उन सारे प्रश्न का उत्तर आप शुरू के तीन चार पांच पेज में लिखें, ठीक है। और शुरू के तीन चार पांच पेज में कहीं पर भी ओवर राइटिंग नहीं करना है, कुछ भी आपको काट कूट नहीं करना है, ठीक ना, ये सब चीज का पूरा ध्यान रखना है। और भी कुछ चीजें आपको देखना है कि जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि ऊपर प्रश्न जो है दूसरे कलम से लिख दिया, नीचे आंसर जो है दूसरे कलम से लिख दिए, ये सारी चीजें नहीं करना है आपको, ठीक ना। यदि आप ब्लैक पेन यूज करते हैं तो पूरे कॉपी में आप ब्लैक पेन यूज करें, ठीक है। यदि आप ब्लू पेन यूज करते हैं तो पूरे कॉपी में ब्लू पेन यूज करें, समझ में आ रहा है? हाँ, इससे आपका क्या होगा कि जो राइटिंग है वो आपका बराबर बनेगा, यानी बराबर आपको दिखेगा। यदि बार बार कलम चेंज करते हैं तो उसके आपके, उससे आपके राइटिंग में फर्क पड़ जाएगा और कॉपी चेक करने वाले को सस्पिशन होगा इस बात का, ठीक है।
इसलिए प्रयास करना है कि एक ही कलम से हमने, हमको पूरा का पूरा लिखना है। यदि मान लीजिए कि आप कलम एक कलम से लिख रहे हैं और वो कलम आपका खत्म हो गया, तो उस समय आपको क्या करना है कि जो वीक्षक होते हैं उन्हें इस बात की जानकारी देना है कि सर हम अपना कलम चेंज करना चाहते हैं, हो सकता है कि यहाँ से हमारे राइटिंग में कोई बदलाव आ जाए, तो वो जो है वहाँ पर आपका साइन वगैरह कर देंगे कि यहाँ पर हमारे देख रेख में जो है बच्चा ने कलम को चेंज किया है, जिसके कारण इसके राइटिंग में बदलाव हुआ है, अन्यथा आपके कॉपी का जो है मार्क्स कट सकता है वहाँ पर। ठीक है, इन चीज़ों का ध्यान रखना। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको आप लोग इग्नोर करते हैं और एग्जाम देकर आते हैं, कहते हैं सर हम तो इतना लिख लिए रह, नंबर कैसे कम अलै, यह सब कारण है, समझा? हाँ, यही सब चीज़ें हैं, इसलिए इन सब चीज़ को ध्यान में रखना है। और अब आपको करना क्या है कि OMR sheet को कैसे भरना है, किस तरीके से भरना है, आइए हम आपको दिखाते हैं। चलिए स्क्रीन पर लेके चलते हैं। ठीक है, एकदम बारीकी से पूरी चीज़ को आप देखिएगा, कुछ कोई भी चीज़ आपका स्किप नहीं होना चाहिए, ठीक ना। हाँ, और क्लास ट्वेल्थ का जो न्यू आपका बैच है, ठीक है, उसके लिए वीडियो कल से डलना शुरू हो जाएगा और आप लोग के लिए एक भी वीडियो डलना शुरू हो जाएगा। ऐसे न्यू बैच के लिए वीडियो कल से डलना शुरू हो जाएगा, तो जो भी आपके आसपास के बच्चे होंगे उन्हें इस बात की जानकारी जरूर दे दीजिएगा कि कल से उन लोगों के लिए वीडियो आना शुरू हो जाएगा। ठीक है साथियों, चलिए चलते हैं स्क्रीन पर। चलिए ध्यान देते हैं। जैसा कि आपका ये OMR set का सीट का जो है सिंपल पेपर आपके सामने है, ठीक है, यानी इसी तरीके से आपका OMR sheet आएगा और इसको भरना पड़ेगा आपको। देखिए इसमें क्या-क्या भरना है। सबसे पहले तो आपको यहाँ विषय दिया गया है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि विषय में आपको भरना है, ब्लैक पेन का यूज करना है आपको वहाँ पर, तो जैसे मैथमेटिक्स का एग्जाम होगा, ठीक है, तो आपको यहाँ पर लिखना है mathematics, M A T H E M A, mathematics, M A T I C S, mathematics. देखिए यहाँ पर जो हम लिखावट हमारा है ये चिन्ह से बाहर चला गया, इससे बाहर चला गया, लेकिन आपका नहीं जाना चाहिए। कोशिश करते हैं कि इसको हम चिन्ह में ही लिखें। सॉरी, ये पूरा का पूरा ही हट गया। अच्छा चलिए इसको फिर से ले आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हट गया तो फिर आ जाएगा। यहाँ से हम इसका ये ले लेते हैं OMR sheet, देख लीजिए ये आपका OMR sheet है। थोड़ा सा बड़ा कर दिए हैं ताकि आसानी से जो है इसमें लिख सके, ठीक है। देखिएगा, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको विषय लिखना है, तो विषय में क्या लिखेंगे, मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, एग्जाम यानी परीक्षा, तो ये वार्षिक परीक्षा आपका है। इसके बाद पाली में आपका जो फर्स्ट में होगा तो फर्स्ट में, सेकंड में होगा तो सेकंड। इसके बाद विषय कोड, जो विषय कोड आपका होगा, जैसे मान लीजिए कि वहाँ पर आपके एडमिट कार्ड में विषय कोड लिखा हुआ रहेगा, जो भी आपका विषय कोड होगा, सब्जेक्ट कोड, वो आपको यहाँ पर डाल लेना है, ठीक है। जो कुछ भी ए बी सी डी, जो कुछ भी आपका विषय कोड होगा यहाँ पर डालना है। और जैसे मान लीजिए कि यहाँ आपका परीक्षा की तिथि है तो एग्जाम डेट, जो भी एग्जाम का डेट है, जैसे दो तारीख को मैथमेटिक्स का एग्जाम है तो दो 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 हज़ार इक्कीस, ठीक है, दो दो इक्कीस डालना है यहाँ पर। जो उत्तर देने का माध्यम होगा, यानी किस मीडियम में आप उत्तर देंगे, जैसे इंग्लिश में देना चाहते हैं या हिंदी में देना चाहते हैं, तो अक्सर यदि आप हिंदी में देना चाहते हैं तो यहाँ पर हिंदी आपको लिख देना है, H I N D I Hindi, या फिर हिंदी में ही आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद अब आपको क्या करना है, ध्यान दीजिएगा, आ जाते हैं इधर, इधर देखिए और कुछ है क्या, एक बार देख लेते हैं, नहीं इधर और कुछ नहीं है। अब हम यहाँ आ जाते हैं इस साइड, चलिए देखिए इस साइड में सबसे पहले आपका रोल कोड है, उसके बाद रोल नंबर है, उसके बाद सब्जेक्ट है। तो शायद हमें ऐसा लगता है कि रोल नंबर आपका इसमें लिखा हुआ रहेगा, कुछ भी रोल कोड मान लीजिए कि रोल कोड आपका कोई भी छः पाँच अंक, पाँच अंक का रोल कोड होगा, कुछ भी जो भी आपका रोल कोड होगा उसको यहाँ पर लिख देना है। जैसे मान लीजिए कि किसी स्कूल का आपका है रोल कोड तिरपन जीरो बत्तीस तिरपन, सॉरी तिरपन जीरो बत्तीस जीरो बत्तीस, ठीक है, तिरपन जीरो बत्तीस। तो इस तरीके से इसमें आपको लिख देना है अंक जो भी होगा। और इसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। इसके बाद आपको ये जो गोला दिख रहा है, जैसे इसमें तिरपन हो गया तो यहाँ पर पाँच नंबर का गोला आपको यहाँ दिख रहा है, तीन नंबर का गोला आपको यहाँ दिख रहा है, इसके बाद जीरो यहाँ दिख रहा है, इसके बाद फिर तीन आपको यहाँ दिख रहा है और दो आपको यहाँ दिख रहा है। ऐसे करके पहले आपको बिंदी लगा लेना है, ठीक है। इससे क्या होता है कि आप दूसरे गोले को नहीं रंग पाएंगे, उसी को रंगेंगे जो आपका, जिस पर आपने बिंदी लगाया है। और बिंदी लगाने के बाद आपको क्या करना है कि इस गोले को अच्छे से भर देना है, ठीक है। अच्छे से आपको इस गोले को पेंट कर देना है। यहाँ पर देख लीजिएगा, हम आपको इसको पेंट करने का जो तरीका दिखाया गया है, ये गोले के बाहर जो आपको राउंड शेप दिख रहा है, उस राउंड शेप से बाहर आपका इंक नहीं जाना चाहिए, क्लियर है। उस राउंड शेप के बाहर नहीं जाना चाहिए। एक बार आपको क्या करना है, लाइनिंग पर एक बार ऐसे चला देना है गोल करके, ठीक ना। जैसे हम आपको दिखाते हैं, मान लीजिए कि यहाँ पर आपका जो है, इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं हम एक बार, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं ऐसे करके।
यहाँ से और थोड़ा खींच देते हैं इसको ताकि बड़ा हो जाए और गोला साफ साफ दिखे, ठीक है। शायद अब गोला दिख रहा होगा, हाँ। चलिए, तो अब आपको इस तरीके से रोल कोड यहाँ पर भर लेना है। अभी जो दिखाए थे आपको, मान लीजिए कि तिरपन जीरो सैंतालीस, मान लीजिए तिरपन जीरो सैंतालीस, तो यहाँ तिरपन यानी पहले फाइव, यहाँ फाइव के बाद थ्री, इसके बाद जीरो, इसके बाद फोर, इसके बाद सेवन। आपको क्या करना है कि सबसे पहले इस लाइनिंग पर एक बार ऐसे करके चला लेना है। ये मार्कर है थोड़ा सा इस टाइप से, यहाँ पर ऐसे करके एक बार लाइनिंग पर चला देना है, उसके अंदर ये पूरा गोल कर देना है अच्छा से, ठीक है। उसके अंदर ये पूरा अच्छा से आपको गोल कर लेना है, इस तरीके से पूरा का पूरा गाढ़ा कर देना है। अब देखिए कि तीन को पेंट करना है तो फिर तीन पर भी एक बार ऐसे करके गोल इस पर चला लेंगे, ठीक है, उसके लाइनिंग पर, और उसको अच्छा से ऐसे पेंट कर देंगे, ठीक ना, इस तरीके से पेंट कर देंगे। फिर जीरो पर देख लीजिए, एक बार ऐसे आपको लाइनिंग पर चला लेना है ऐसे गोल करके, ठीक है, गोल करके, और उसके बाद उसको अच्छा से ऐसे पेंट कर देना है। मेरे पास जो ये है इंक वाला, ये थोड़ा सा अनबैलेंस चलता है, लेकिन आप लोग का कलम ऐसे अनबैलेंस नहीं चलना चाहिए, अन्यथा गड़बड़ हो सकता है, ठीक है। देखिएगा, जैसे फोर को यहाँ पर रखना है तो फोर के लिए आपको एक बार ऐसे गोल पर चला देना है और उसके बाद ऐसे इंक भर देना है। इसमें कहीं पर भी आपको एक्स्ट्रा नहीं इंक भरना है। यहाँ देखिएगा, जैसे सेवन, एक बार ऐसे गोल पर चला देना है और इसके बाद इस पर जो है आपको एक बार ऐसे पेंट कर देना है इसको अच्छा से, ठीक है, अच्छा से पेंट कर देना पूरा गाढ़ा करके। ये हो गया। इसके बाद आपका जो रोल नंबर होगा, कुछ भी X Y Z A B C D कुछ भी रोल नंबर होगा, यहाँ पर आपको पूरा रोल नंबर भर देना है अच्छा से, कुछ भी रोल नंबर, जैसे मान लीजिए कि five four three two one six five ऐसा, ठीक है। अब फिर वही काम आपको करना है, जैसे यहाँ पर फाइव है तो यहाँ फाइव वाला गोला हो गया, फोर है तो ये फोर वाला गोला हो गया आपका, थ्री है तो यहाँ थ्री वाला गोला, टू है तो यहाँ टू वाला गोला, वन है तो इसके वन वाला गोला, यहाँ सिक्स है तो सिक्स वाला गोला, फाइव है तो यहाँ पर फाइव वाला गोला में आपको सबसे पहले बिंदी लगा लेना है और उसके बाद ठीक उसी प्रकार से इसको भी क्या कर देना है, आपको गाढ़ा कर देना है। और हमेशा याद रखना है कि आप यदि ब्लैक पेन का यूज करते हैं तो पूरे के पूरे एग्जाम में ब्लैक पेन का यूज करेंगे, यदि ब्लू पेन का यूज करते हैं तो पूरे के पूरे एग्जाम में ब्लू पेन का यूज करेंगे, ठीक है। ऐसा इसलिए ताकि आपके हैंडराइटिंग में कोई भी अंतर ना हो, ठीक है। और यदि ऐसा होता है आपका एक कलम चलते चलते यदि खत्म हो गया या रुक गया तो दूसरे कलम का प्रयोग यदि करते हैं तो उस समय आपको वहां पर वीक्षक से इस बात की अनुमति ले लेना है, ठीक है। और वीक्षक यदि वहां पर अनुमति देंगे, साइन कर देंगे, तब आपको जो है दूसरे पेन का प्रयोग करना है, ठीक है, अन्यथा आपका मार्क्स कम हो सकता है। याद रखिएगा, एग्जाम में आपका मार्क्स कम हो सकता है, इस बात की जानकारी आप एकदम रख लीजिए निश्चित रूप से, ठीक है। इस तरीके से इसको पेंट कर देना है आपको अच्छा से, ऐसे करके, सॉरी, ऐसे इसको अच्छा से पेंट कर देना है। यहाँ मान लीजिए थ्री है तो थ्री पर भी एक बार आपको ऐसे करके चला लेना है और उसके बाद इसको अच्छा से पेंट कर देना है। यहाँ आपका टू है तो टू पर भी एक बार ऐसे करके चला लेना है और इसको अच्छा से पेंट कर देना है। मान लीजिए कि यहाँ आपका वन है तो वन पर भी ऐसे करके चला लेना है और इसको अच्छा से पेंट कर देना है, ठीक ना, इसको अच्छा से ऐसे पेंट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर मान लीजिए कि आपका सिक्स है तो ये सिक्स पर भी एक बार ऐसे लाइनिंग पर चला के और उसके बाद इसको जो है अच्छा से ऐसे करके पेंट कर देना है आसानी से। इसके बाद इधर फाइव है तो फाइव में भी आपको ऐसे ही करना है, ठीक है। हाँ, इसके बाद यहाँ सब्जेक्ट कोड, जो आपका सब्जेक्ट कोड होगा वो आपके एडमिट कार्ड में होगा, उसको आसानी से आप यहाँ लिख सकते हैं, जो भी सब्जेक्ट कोड हो। जैसे मान लीजिए कि ए थ्री टू या कुछ भी ऐसा, जैसे मान लीजिए कि एच टू थ्री ऐसा कुछ करके, ठीक है। सॉरी, सब यहाँ पर आपका क्या बोलता है कि ए बी सी डी के लेटर में ही होंगे, ठीक ना। तो आपको इस तरीके से यहाँ पर डाल देना है जो भी आपका कोड होगा। जैसे मान लीजिए कि इसमें होगा आपका बी, ठीक है, यहाँ एफ और यहाँ के, कुछ भी ऐसा, ठीक ना, बी एफ और यहाँ पर के। आपको लाइनिंग से बाहर नहीं लिखना है, मेरे पास जो व्यवस्था है उसका हम आपको प्रयोग करके दिखा रहे हैं, ठीक ना, क्योंकि ये वैसा है नहीं बैलेंस वाला, ये कभी कम उगलता है तो कभी ज़्यादा उगलता है, ठीक है। यहाँ पर आप मान लीजिए कि के है, तो अब आपको क्या करना है कि इसमें बी को यहाँ पर फुलफिल कर देना है, यहाँ पर एफ को फुलफिल कर देना है और यहाँ के को फुलफिल कर देना है इसी तरीके से, ठीक है। और यहाँ देखिए बगल में आपको जो है यहाँ पर पेंट करने का भी तरीका दिखा रहा है कि आपको इस तरीके से पेंट करना है, पूरा गाढ़ा करके, ठीक है। इस तरीके से पेंट नहीं करना है, यहाँ पर जो दिख रहा है ये आपको आधा नहीं पेंट करना है, बीच में नहीं केवल टिक ला के छोड़ देना है, ऐसे क्रॉस नहीं करना है या फिर बिंदी ला के नहीं छोड़ना है, यानी अच्छा से आपको पेंट कर देना है। चलिए अगला जो आपका है यहाँ पर दिख रहा होगा आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, तो रजिस्ट्रेशन नंबर में यहाँ पर आपको भर लेना है आसानी से। फिर यहाँ पर भी रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपके रजिस्ट्रेशन नंबर एडमिट कार्ड में लिखा हुआ होगा, यहाँ पर लास्ट में ईयर लिखना है 21, ठीक है। और जैसे आप अभी इससे पहले इसको ऊपर वाला को जैसे इसको आपने पूरा का पूरा पेंट किया है, ठीक उसी प्रकार से इसको भी पेंट कर देना है। जैसे मान लीजिए कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर कुछ इस टाइप से लिखा हुआ होगा, कुछ भी ऐसा, ठीक ना। जैसे मान लीजिए कि six five two three four zero three six five two मान लीजिए ऐसा लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, इसमें सिक्स को यहाँ पर फाइव, यहाँ पर टू, यहाँ पर थ्री और यहाँ पर फोर, फिर इधर आपका जीरो, ये आपका हो जाएगा थ्री, यहाँ से आपका सिक्स, ये हो जाएगा आपका फाइव, ये टू और यहाँ टू वन, यहाँ देखिएगा आपका टू और वन, ठीक है, ये हो जाएगा टू वन, ईयर है ना, ईयर, देख लीजिएगा इसमें यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है, देख लीजिए कि ये जीरो वन वन पर ही छोड़ दिया है, एक और घर इसमें होना चाहिए ऐसे करके टू का ना, तब ना पहले टू होगा उसके बाद वन होगा, तब ना 2021 होगा, ठीक है। हाँ, तो इस तरीके से आपको इसको फुलफिल कर लेना है। आगे बढ़ते हैं कि आगे क्या कहता है आपका, देखिएगा। देखिए जैसे यहाँ आप इस सब इधर तो बढ़ा गया है आपका, सॉरी सब आपका फिर खाली हो गया, एक मिनट एक मिनट, अच्छा अभी हम भरे थे लेकिन इसको बड़ा कर दिए हैं इसलिए ऐसा दिख रहा है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। इधर आ जाइए, ये सब कार्यालय के उपयोग के लिए है, आपको यहाँ से फिर आना है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आपको क्या करना है, परीक्षार्थी का पूरा नाम, यानी आपको पूरा नाम लिखना है। जैसे मेरा पूरा नाम है Manish, M A N I S H Manish, K U M A R, पूरे कैपिटल लेटर में। विषय का पूरा नाम लिखना है। जैसे मान लीजिए कि मैथमेटिक्स है तो M A T H E M A T I C S, mathematics. यहाँ पर आपको रोल नंबर पूरा अच्छा से लिख देना है, ठीक है, जो भी आपका रोल नंबर रोल का। इसके बाद यहाँ पर आपको सिग्नेचर कर लेना है। जैसे मान लीजिए कि हम ऐसे सिग्नेचर करते हैं, इस तरीके से आपको सिग्नेचर कर लेना है जैसे भी हो, ठीक है। इसके बाद आपको जो अनुक्रमांक शब्दों में लिखना है, यानी वर्ड में लिखना है, वर्ड में लिखना है। जैसे मान लीजिए कि आपका जो अनुक्रमांक यानी रोल नंबर है, जो ऊपर आपको यहाँ दिख रहा होगा अभी, देखिए रोल नंबर जो आपका है यहाँ, देखिए यहाँ पर रोल नंबर है जैसे six five two three four, तो आपको यहाँ पर वैसे ही सेम टू सेम लिख देना है, six five two three four, उसी तरीके से आपको यहाँ पर लिख देना है। देखिए यहाँ पर क्या लिखता है, कृपया इस रेखा के बाहर ना लिखे, आपको जो है यहाँ पर इससे बाहर लिखते हुए आगे नहीं बढ़ना है। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, इस ये सब आपके काम की चीज़ नहीं है। यहाँ पर आपके वीक्षक जो होंगे वो हस्ताक्षर करेंगे, ठीक है, यहाँ पर, और यहाँ पर जो होंगे केंद्राधीक्षक जो होंगे वो आपका मोहर लगाएंगे, और इस तरीके से ये आपका हो जाएगा फुलफिल, ठीक है। तो आप लोग को ओ एम आर शीट को इस तरीके से फुलफिल कर लेना है अच्छा से, ठीक ना। हाँ, और यहाँ पर देखिए ये जो आपका सीरियल नंबर है, ये सीरियल नंबर आपको कॉपी में लिखना पड़ेगा। जो आपका कॉपी है, जो आपका कॉपी होगा एग्जाम का, उसमें ये सीरियल नंबर आपको लिखना पड़ेगा और वहाँ जाकर आपको सीरियल नंबर भरना पड़ेगा। फिर आपको कॉपी में भी इतना डिटेल लिखना पड़ेगा, जो आपका कॉपी होगा उसमें भी आपको ये सारी डिटेल लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको आप आसानी से फुलफिल कर लीजिएगा, थोड़ा सा वक्त ज़्यादा ले लीजिएगा, पाँच मिनट सात मिनट का वक्त ज़्यादा ले लीजिएगा, लेकिन इसमें गलती आपको नहीं करना है, एक बार में दो गोला को नहीं भर देना है, ठीक है। और वहाँ पर जो है आपके वाइटनर वगैरह का प्रयोग नहीं करना है, नाखून वगैरह नहीं लगाना है इसमें, ठीक ना, अन्यथा आपकी कॉपी जो है रिजेक्ट हो सकती है। और यही कारण है यही कारण है कि आप, आपका जो है कभी-कभी रिजल्ट वगैरह रुक जाता है या पेंडिंग में चला जाता है, इस सब का रीज़न यही होता है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से अच्छा से भरना है, पूरे ध्यानपूर्वक भरना है, कोई गलती नहीं करनी है, ठीक है। थोड़ा सा वक्त ले लीजिएगा, हम फिर आपसे कह रहे हैं कि थोड़ा सा वक्त ले लीजिएगा, लेकिन ये काम आपको बड़ी इत्मीनान से करना है, ठीक है। एक क्वेश्चन भले ही छूट जाए आपका, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें जो है आपको कोई भी गड़बड़ी नहीं करना है या कोई जल्दीबाजी नहीं दिखाना है, ठीक है साथियों। तो आशा करते हैं कि आपको ये चीज़ें आसानी से समझ में आ गया होगा, ठीक ना। तो अब हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए। जय।